Byju's Baroda T twenty dream eleven team, Baroda T twenty dream eleven match prediction, W A R versus S T A dream eleven team. तो दोस्तों baroda t20 tournament का एक और मुकाबला W A R versus S T A के बीच में सेम पिच सेम विकेट पर खेला जाएगा। और यहाँ का विकेट देखोगे दोस्तों तो पिछले पाँच मैच के अंदर एक अच्छा हाई स्कोरिंग गेम हुआ था जिसमें सी एच ए की टीम ने एक सौ उन्यासी रन बनाए थे। बाकी आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे छियानवे रन बने हैं, यहाँ पर दोस्तों एक सौ इकतीस बने थे, हालांकि ये स्कोर इजीली चेस भी हुआ था। उसके बाद एक सौ अट्ठारह रन का जो स्कोर है दोस्तों वो भी टीम ने डिफेंड कर लिया था। और यहाँ पर दोस्तों एक सौ उन्नीस का जो टारगेट है वो उन्नीस पॉइंट चार ओवर में जाकर चेस हुआ था। यानी दोस्तों बैटिंग करना इतना ज़्यादा आसान यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन जो बल्लेबाज दोस्तों अपनी पोटेंशियल के हिसाब से पिच पे थोड़ा सा टाइम स्पेंड करके बल्लेबाजी कर रहे हैं वो यहाँ पर ठीक ठाक रन बना रहे हैं। अदरवाइज दोस्तों जो बॉलर्स हैं उनको अच्छा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। पिछले पाँच मैच में से तीन मुकाबले दोस्तों चेस करने वाली टीम ने और दो मुकाबले हैं वो पहले बैट करने वाली टीम ने विन किए हैं। बाकी पिच को लेकर अगर कोई भी फ्रेश इन्फॉर्मेशन होगी तो वो आपके साथ शेयर की जाएगी हमारे टेलीग्राम में, और टेलीग्राम ज्वाइन करने का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं डब्ल्यू ए आर के बारे में। तो दोस्तों अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों वॉरियर्स की टीम ने पहला मुकाबला उन्नीस रन से विन किया था, दूसरा मुकाबला चौबीस रन से दोस्तों ये हार कराए हैं। टीम की ओर से मीत मंगूकिया है, पहले मैच में अच्छी बल्लेबाजी की, अड़तालीस बनाए, लास्ट मैच में चार रन पर आउट हुए। अमित भंडारी अच्छे बल्लेबाज हैं, पहले मैच में नौ, दूसरे मैच में तेईस बनाए। धारिया पांडे वन डाउन खेल रहे हैं, पहले मैच में उनतीस, दूसरे मैच में उन्नीस रन पर आउट हुए। परीक्षित पटीदार है, नंबर चार पर खेलते हुए पहले मैच में एक, दूसरे मैच में नौ बनाए। बॉलिंग में दोस्तों पहले मैच में सिर्फ एक ओवर डाला, विकेट नहीं मिला। लास्ट मैच में चार ओवर इनसे कंप्लीट डलवाए और एक विकेट इन्होंने टीम को निकाल के दिया। समीर ठाकुर नंबर पाँच पर खेल रहे हैं, पहले मैच में सात, दूसरे मैच में उनचालीस रन बनाए। प्रदीप यादव नंबर छः और सात पे बैटिंग कर रहे हैं, सात और लास्ट मैच में दस बनाए। बॉलिंग में दो से तीन ओवर बॉलिंग भी की, लेकिन दोस्तों दोनों मैचों में विकेट वगैरह नहीं मिला। मानव मेहता है नंबर सात और आठ पे बैटिंग करते हैं, पहले मैच में एक, दूसरे मैच में बीस बनाए। बॉलिंग में चार ओवर कंप्लीट डाल रहे हैं और दोस्तों दो मैचेस के अंदर अब तक तीन विकेट मानव मेहता निकाल चुके हैं। ध्रुव पटेल है नंबर छः और आठ पे बैटिंग करते हुए पहले मैच में तेईस, दूसरे मैच में दस पे आउट हुए। पहल अग्रवाल बॉलिंग अच्छी कर रहे हैं दोस्तों, पहले मैच में एक विकेट था, दूसरे मैच में तीन ओवर अठारह रन, कोई विकेट नहीं, ज़्यादा विकेट नहीं निकाल पा रहे हैं, लेकिन गेंदबाज काफ़ी अच्छे हैं। विशाल सोलंकी लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, दो मैचेस के अंदर दोस्तों अब तक ये छः विकेट निकाल चुके हैं। करण उमात है दोस्तों, तीन से चार ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, पहले मैच में एक विकेट था, लास्ट मैच में तीन ओवर बत्तीस रन, कोई विकेट नहीं मिला।
बेंच के प्लेयर को लेकर जो भी चेंजेस, जो भी अपडेट होगी वो आपके साथ शेयर की जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल में। और दोस्तों टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दो लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब एसटी के बारे में बात करते हैं। एसटी की टीम ने दो मुकाबले खेले, दोनों के दोनों मुकाबले दोस्तों हार कराए हैं। रोहन पटेल हैं, टीम के लिए लगातार ओपन कर रहे हैं। पहले मैच में इक्कीस, दूसरे मैच में चालीस रन बनाए। रोहित ठाकुर है दोस्तों, पहले मैच में सत्रह, लास्ट मैच में आठ रन बनाए। हर्ष कटरमल है, पहले मैच में नंबर सात पर आए थे, बारह बनाए। लास्ट मैच में इनको प्रमोट किया, वन डाउन उतारा, लेकिन खाता नहीं खोल पाए। लेकिन प्लस पॉइंट ये कि चार ओवर बॉलिंग करवाते हैं। पहले मैच में जीरो विकेट था, लास्ट मैच में दोस्तों एक विकेट उन्होंने निकाला। मालव पटेल हैं, पहले मैच में उन्नीस, दूसरे मैच में तेईस बनाए। श्यामल तांडेल हैं, दोनों मैच में सुपर फ्लॉप हैं। यस रैमी पहले मैच में छब्बीस, लास्ट मैच में आठ रन बनाए। मिलन मिस्त्री नंबर सात और आठ पे खेल रहे हैं, पहले मैच में सोलह, दूसरे मैच में इक्कीस बनाए। बॉलिंग में तीन से चार ओवर बॉलिंग कर रहे हैं और दोस्तों दो मैचेस के अंदर अब तक तीन विकेट बॉलिंग में निकाल चुके हैं। सागर ठाकुर है, एक मैच खेला था, छः रन बैट के साथ थे, बॉलिंग में तीन पॉइंट एक ओवर, कोई विकेट इनको नहीं मिला। इनके बाद एस पठान है, दो मैच में दोस्तों दो ओवर बॉलिंग की है, कोई विकेट इनको नहीं मिल पाया। श्री गांधी है दोस्तों, जो कि चार ओवर कंप्लीट डालेंगे और दो मैचेस के अंदर दो विकेट निकाल चुके हैं। जे माहियाल है, पहले मैच में तो कोई विकेट नहीं था, लेकिन लास्ट मैच में चार में इक्कीस रन खर्च किए और तीन विकेट टीम को निकाल के दिए। बेंच के प्लेयर को लेकर दोस्तों अगर कोई अपडेट आएगी तो वो आपके साथ शेयर की जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल में। तो दोस्तों टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी हम डेमो टीम के बारे में बात कर लेते हैं। तो विकेट कीपिंग में आप देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन अच्छे नजर आने वाले हैं। डी पटेल भी अच्छे बल्लेबाज हैं, एस ठाकुर भी अच्छे बल्लेबाज हैं, वाई रैमी भी अच्छे बल्लेबाज हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर रिस्क तौर पर एस ठाकुर को ट्राई करूँगा। डी पटेल के साथ जाना चाहिए तो दोस्तों आप सेफ होकर जा सकते हैं और वाई रैमी को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ट्राई करके चल सकते हैं। तो बाकी दोस्तों अभी के लिए मैं रिस्क यहाँ पे उठाने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों एस ठाकुर कंसिस्ट परफॉर्मर बल्लेबाज हैं, मिड ऑर्डर में बैटिंग करेंगे और डीजी पटेल है दोस्तों वो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, तो नई बॉल से थोड़ा सा रन बनाना मुश्किल भी रहता है, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में ड्रॉप कर रहा हूँ। बैटिंग में देखा जाए दोस्तों तो मंगुकिया को मैंने रखा है, एम पटेल को मैंने ट्राई किया है, ए भंडारी और दोस्तों यहाँ से मैंने रखा है आर पटेल को। चारों के चारों दोस्तों अच्छे ऑप्शन हैं। पी पट्टीदार है दोस्तों, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करके चल सकते हैं, ये भी दोस्तों ठीक ठाक प्लेयर हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में देखा जाए दोस्तों तो मैंने एम मिस्ट्री को ट्राई किया है। डी पांडे को दोस्तों आप ट्राई करना चाहे तो बैटिंग के दम पर कर सकते हैं, क्योंकि ये बॉलिंग वगैरह नहीं करते हैं, बैटिंग में बीस पच्चीस रन जरूर बना के दे सकते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ से डी पांडे की बजाय एक एक्स्ट्रा गेंदबाज के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि गेंदबाजों को यहाँ पर दोस्तों अक्सर अच्छा सपोर्ट मिल जाता है। के मार्ट का कोई खास अभी तक इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा, लेकिन कटरमल है दोस्तों, इनको आप अपनी ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि दोस्तों बैटिंग में भी इनका प्रमोशन हुआ है और बॉलिंग भी ये चार ओवर डाल रहे हैं, तो कभी भी आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर बन सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। बॉलिंग डिपार्टमेंट में सी गांधी बिल्कुल बेस्ट पिक है, पहल अग्रवाल है, सिर्फ छप्पन परसेंट लोग ट्राई कर रहे हैं, लेकिन चार ओवर लगभग कंप्लीट डालते हैं और बॉलिंग भी अच्छी कसी कसी हुई बॉलिंग कर रहे हैं। वी सोलंकी को बिल्कुल ड्रॉप नहीं कर सकते हैं, अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं लगातार। जे माहियाल और दोस्तों एम मेहता, इनका भी दोस्तों दो मैच में से एक एक मैच में दोनों ने अच्छा प्रदर्शन किया तो दोनों को ट्राई करना बनता है। तो यहाँ से दोस्तों अभी के लिए जो आप हमारी टीम देख रहे हैं ये सिर्फ दोस्तों एक डेमो टीम रहेगी, क्योंकि जो फाइनल टीम होती है दोस्तों हमारी वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड करेगी और टॉस के बाद जो भी चांसेस होंगे, जो भी अपडेटेड टीम होगी वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दोस्तों दो लिंक है वो मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिए हैं, जहां से आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम के अंदर जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो भाई की मेहनत और मोटिवेशन के लिए एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो कैप्टन वाइस कैप्टन में दोस्तों दो ही ऑप्शन हमारे पास हैं, एक तो एम मिस्ट्री का है, वी सोलंकी का है। मिस्ट्री दोस्तों बैटिंग में लगभग नंबर सात या नंबर आठ पर आते हैं और बॉलिंग में तीन से चार और बॉलिंग करते हैं। दो मैच में तीन विकेट निकाले हैं और वी सोलंकी है दोस्तों दो मैचेस के अंदर छः विकेट निकाल चुके हैं और चार और कंप्लीट बॉलिंग करने वाले हैं। तो आपको डिसाइड करना है कौन से प्लेयर को कैप्टन और कौन से प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाना है। मैं दोस्तों बोलूँगा आपको सोलंकी को कैप्टन और मिस्ट्री को आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं। बाकी सेफ होके भी आप जाना चाहें तो रिवर्स कर सकते हैं। बाकी बात करें ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो ग्रैंड लीग के अंदर दोस्तों बैटिंग में देखा जाए तो मंगुकिया के साथ आप जा सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल स्लो बल्लेबाजी करते हैं, विकेट को दोस्तों ज़्यादा थ्रो नहीं करते, आराम से रुक कर खेलते हैं, तो चालीस पैंतालीस रन ये आपको बना के दे सकते हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखा जाए दोस्तों तो बॉलिंग डिपार्टमेंट के अंदर आप सी गांधी के साथ जा सकते हैं, एम मेहता के साथ भी जा सकते हैं, पी अग्रवाल भी दोस्तों कोई बुरा ऑप्शन नहीं है इसकी ग्रैंड लीग टीम में, तो इनके साथ भी आप जा सकते हैं। बाकी दोस्तों फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन और अपडेटेड टीम है जो आपको टेलीग्राम में तो उसके बाद मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.